आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरे नाम सिध्धां तक नहीं हो तरी श्टडी आईक्यो पैप का बहुत सबागत है वह आपने डायलोग सुना होगा कि यह धाई किलो का हाथ जब किसी पर पढ़ता है तो वह उठता नहीं उठता जाता है सनी दियोर का था माइक टैसन के लिए बिल्कुल सही है आप देख सकते हैं यह धाय किलो का हाथ इन पर पढ़ा है और यह उठी गए हैं इतनी बार नौकाउट किया है माइक टैसन ने छोटी सी उमर में बॉक्सिंग करनी शुरू की और जब बॉक्सिंग फील्ड में कदम रखा सब लोग ड क्रियेट किया बहुत लोग इन से इंस्पायर भी हुए लेकिन उसके बावजूद माइक टैसन बहुत सारी कॉंट्रोवर्सी में घिरे रहे हैं कई बार इनको गिरफतार किया गया है गिरफतारी का जो सिल्सला है बच्पन से ही शुरू हो गया था यब यह 13 साल के थे तो अरेड़ी 38 बार इनको जेल जाना पड़ा था पिता जी से कभी देखा नहीं इनको माता जी से बनती नहीं अनात हो गए थे 16 साल की उमर में तो एक सर्वाइवर रहे हैं लेकिन वही चीज है ना कि जितनी तेजी से उपर गए उतनी ही तेजी से नीचे आए माइक टैसन का प्रचो सफर है वो बहुत ही उतार चराव बड़ा उतार चराव भरा रहा है तो हम देखेंगे माइक टैसन के सफर को बहुत सारी इंट्रस्टिंग स्टोरी जानेंगे दोस्तों 2003 तक 300 मिलियन डॉलर खर्च करके बैंकरप्सी फाइल कर दी थी बताईए 300 मिलियन डॉलर दो क्योंकि उनको लगता था कुट्ता बिलि कौन पालता है मैं तो वारियर हो तो मुझे तो शेर पालना चाहिए और अभी माइक टैसन का यूट्यूब चैनल है और मुवीज में भी काम करते हैं शोज में भी जाते हैं अब तो उन्होंने रिटार्मेंट ले लिया बॉक्सिं के नाम से मेरी फेस्बुक प्रफाइल है दोनों ही जगा प्रेचर की पीडियाफ रे सकते हैं सवाल भी पूछ सकते हैं स्टेडी आएक क्यों के टैब्रेट और प्रेंडर्फ को से सहरे एक्जाम के लिए आते हैं अपर नमर्स पर कॉल करिए वेबसाइट विजिट करिए दोस्तों अगर हम माइक टैसन की बात करें तो इनका जनम 30 जून 1986 में हुआ था बच्पन इनका बहुत ही अच्छा नहीं गुजरा यह ब्राउंस्विल बुक्लेन न्यू यॉर्क में जन्मे और ऐसी जगह रहते थे जो डेफिनेटली सर्वाइवल के लिए बहुत अच्छ अचा फइले 1959 को कुछ ऐसा हुआ जैमी करक पैत्रिक मैंट टैसन की माता जी से शादी कर ली तो यानि कि जो इनके और अरिजिनल फादर थे वह तो इन पो छोड़ के चले गये लेकिन पाला पोसा जैमी करक पैत्रिक पाला पोसा तो छोड़ी दीजे क्यूंकि जैमी करक प थी उनसे Mike Tyson की कभी बनी ही नहीं, ये इंटर्विव में कई बाल Mike Tyson ने बुला है कि मेरी और मेरी ममी की, मेरी मदर की कभी भी नहीं बनी, दूर दूर रहते थे कोई emotional attachment नहीं था, अब आम तोर पे इस तरीके का अगर बच्चपन होता है किसी भी बच्चे का, तो आगे ये survival के लिए इतना struggle करना पड़ा, समझ रहे हैं, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो इनकी माता जी थी, लौरना में, इनसे Jimmy करक पैटरिक ने, शादी की और पूरी फैमिली को ही छोड़ के Jimmy करक पैटरिक चले गया, उनको पता होता कि Mike Tyson ने तने बड़े स्टार बन जाएंग तो अभी आप देखेंगे, तो जब Mike Tyson बोलते हैं, तो थोड़ा बहुत सामने आई जाते हैं, स्टैमर करते थे, तो माइक टाइसन को जब बच्चे चढ़ाते थे, तो माइक टाइसन डरते नहीं थे, जब बुली किया जाता है, बच्चपन में, बहुत सारे बच्चों को माइक टाइसन जाते थे और उनका मूँ तोड़ देते थे, बहुत मारते थे, पटक पटक के मारते थे, एक बार दोस्तों माइक टाइसन को कभूतर बहुत पसंद थे, तो एक लड़के ने इनके कभूतर को मार दिया, माइक टाइसन इनको बहुत पीटा, इसी के वज़े स से 13 साल तक माईक टैसन को कई बार गिरफतार किया गया, इंके ओपर चार्जेस फ्रेम किये गए, 13 साल तक 38 बार इनको गिरफतार किया गया था, स्कूल तो आप छोड़ी दीजिए, माईक टैसन का पढ़ने लिखने में तो ज्यादा मन लगा नहीं, स्कूल ड्रॉप आउट 16 साल की उमर में माईक टैसन की माता जी का ध्यानत हो गया, और खाने पीने के हाँ पे बांदे हैं, ये भी आप समझ लीजे, financially माईक टैसन बहुत अमीर नहीं है, 16 साल के पिता जी ओलेडी छोड़ के चले गए, माता जी का ध्यानत हो गया, माईक टैसन हो गए, अनात, लेक और इसको हम एक स्टार बना सकते हैं, तब कज डमैटो जो है थे, वो माईक टैसन के लीगल गार्जियल हो गया, क्या कहानी है दोस्तों, माईक टैसन जब लडाई करते थे, और जब इधर इधर थोड़ा बहुत बाट लेते थे, तो यहाँ पे इनकी नजर पड़ी, माईक कमाल के हैं, और काफी fears है, काफी aggressive है, तो शुरू में तो Stuart ने माईक टैसन को train किया, लेगि जब माईक टैसन की family के बारे में पता चला, तो Stuart को बहुत दुख हुआ, उपर से 16 साल में माईक टैसन के पास कही रहने की जगा नहीं, तो Stuart ले गए इनको डमैटो के पास, और ज ठक्के छुडाने शुरू कर दी, अपने प्रतिद्वंदियों के, जी हां, एमाच्योर boxing championship इन्हों ने जीतनी शुरू कर दी, 1981-1982, तो यहां पे जो ट्रेनिंग शुरू की, Stuart और डमैटो ने उसने कमाल का काम किया, और उसके बाद माईक टैसन ने कभी पीछे मुण के दे माईक टैसन ने जितनी भी लडाईया जीती थी, एक भी नहीं हारी थी उसमें से, तब यह बहुत हो हला होने लगा कि अरे यह कौन लड़का है और इसको तो वर्ड हेवीवेट के लिए fight करना चाहिए, अब बारी थी professional boxing में उतरने की, professional boxing की बात करें दोस्तों, तो के गली क्रिकेट, domestic cricket और international cricket में फर्क होता है, अभी माईक टैसन बहुत छोटे था, सिर्फ और से 18 साल के था, लेकिन मीडिया इनको आने वाला superstar अल्रेडी बता चुका था, तो बहुत जाधा हल्ला होने लगा कि यार कब आएगा माईक टैसन, professional boxing कब करेगा, और यह मौका मि इनको हराते हैं, तो पूरी मीडिया इनके पीछे पड़ गई, और एक साल में दोस्तों इन्होंने बहुत सारी लडाईयां जीती, समझ नहीं है, शुरुवाती 18 लडाई तो 18 के 18 लडाई इन्होंने नौकाउट से जीती, नौकाउट पतलब पूरे राउंड हो नहीं नही हो गई, अब मीडिया ये बोलने लगी, लोग ये बोलने लगी कि कब World Heavyweight Championship के लिए ये लड़ेगा, और वो मौका आ गया दोस्तों 1986 में, 1986, ट्रेवर बर्बिक, अब World Heavyweight Championship जो होती है, रेस्लिंग ले लिजे, चाहें बॉक्सिंग ले लिजे, World Heavyweight Championship सबसे बड़ी होती है, त तो माइल्ड टाइसन World Heavyweight Championship के लिए गए, इससे पहले ये 28 लडाई लड़ चुके थे, जीते थे सारी की सारी कोई दिक्कत नहीं है, और यहाँ पे ट्रेवर बर्बिक अगर World Heavyweight Champion है, तो आप खुदी सोच सकते होंगे, कि इनका experience कितना जादा होगा, और माइल्ड टाइसन अभी सिर्फ और सिर्फ 20 साल के, लेकिन माइल्ड टाइसन ने फिर से नौकाउट से सेकेंड राउंड में ही जीत लिया, ट्रेवर बर्बिक कोहरा दिया, और यह जो अपसेट था, यह इतना बड़ा था, कि यंगेस्ट Heavyweight Championship in history अभी तक रहे हैं माइल्ड टाइसन, सिर्फ साड़े 20 साल की उमर में, माइक टाइसन Heavyweight Champion मन गए थे, ट्रेवर बर्बिक को हरा दिया था, उसके बाद क्या है, उसके बाद बहुत पैसा मिला माइक टाइसन को, बचपन इन्होंने काफी जादा दिक्कत में गुजारा था पैसे थे, नहीं लेकिन अब पैसों की बरसात हो गई, लेकिन इसी दोरान दोस्तों कुछ ऐसा हो गया, जो बहुत जादा backfire किया माइक टाइसन के लिए, अभी तक माइक टाइसन को एक बहुत ही proper guidance मिल रहा था, ठीक है, माइक टाइसन अपनी lavish lifestyle के लिए भी जाने जाते थे, इनको जितना पैसा आता था, यह क्योंकि इनको लगता था कि अगर मैं इस position पर हो तो मुझे अच्छा दिखना चाहिए, बिल्कुल सही है, लेकिन एक लाट डॉलर बहुत हो गया, तो यहां पर अभी तक 1986 तक माइक टाइसन को इस दिशा मिल रही थी, इनके coach दे रहे थे, दिशा इनके coach दे रहे थे, जो एक होता है ना कि एक पिता जी की तरह थे डमाटो और वो साया माइक टाइसन के ऊपर से उड़ गया, अब जब यह चीज हुई, तो कहीं ना कहीं माइक टाइसन की दिशा बेगड गई, 1987 आते आते दोस्तों, इन्होंने सारी बेट्स, जो थी मेजर बेट्स होती है, WBA, WBC और IBF, at the same time, इन्होंने, 1987 आते है, तो सब जीत ली थी, लेकिन अब माइक टाइसन का जो समय था, वो बहुत ही खराब होने वाला था, रॉबिन गिवें, जो उस समय की बहुत ही जानी मानी आक्टरेस थी, काफी इंटलेक्चुल, पढ़ी लिखी, माइक टाइसन पढ़ ठीक है, सैखड़ों गल्फरेंट्स रही है, ठीक है, इनकी तीन शादिया हुई थी माइक टाइसन के, और तीनों नहीं चली, तीनों में ही इनको डिवोर्स मिला, और माइक टाइसन के 6 बच्चे हैं, ठीक है, तो रॉबिन गिवेंस है, जब इनकी पहली शादी हुई, बिगार भी सकती है, ठीक है, ये डिपेंड करता है कि आप जिससे शादी कर रहा है, जिससे रिलेशेंशिप में है, वो किस तरीके की है, तो रॉबिन गिवेंस ने माइक टाइसन को मेंटली तोड़ना शुरू कर दिया, पहले तो प्यार हुआ, सब कुछ बहुत बढ़िय साथ में दिखते थे, मैगजिन में फोटो चकती थी, लेकिन जब वक्त आगे बढ़ा, तब माइक टाइसन को बहुत ज़्यादा प्रताडित करना चुरू कर दिया, रॉबिन गिवेंस ने, रॉबिन गिवेंस माइक टाइसन को जो पैसा आता था, उसके ओपर हक जताने ल दिया था कि ये डिप्रेशन का शिकार है, हलांकि जो आरोप रॉबिन गिवेंस ने माइक टैसन के ओपर लगाये थे, कि मुझे मारता है, अभी यूज करता है, डिप्रेशन का शिकार, वो सब जूटे चा भी तुए, ठीक है, तो माइक टैसन या पर पर परचान, अब उसका कहीं मन लगी नहीं सकता, तो माइक टैसन अब हम देखते हैं कि अब इनका डाउनफॉल चुरू हुआ कुछ टाइम के लिए, और ये डाउनफॉल 1995 तक चला, ये काफी वक्त तक रहा, फाइट्स लड़ी इनोंने, 1987 के बाद ही फाइट्स लड़ी, जीती 1987 से 1990 तक, ल 18 फाइनली ये हार गए, ये हार गए क्योंकि जैसा कि मैंने बता है कि इनोंने अपना पूरा डारेक्शनी रास्ता की बदल दिया, और उपर से इतनी ज्यादा टेंशन कि 1990 में पहली बार ये बहुत बड़ी हार का सामना करना पड़ा था, माइक टैसन को, और दोस्तों, इनको नॉकाउट शेहरा दिया, और यहां पर जो माइक टैसन को बैड़स्ट मैन हो दा प्लानेट का खिताब मिला, कि बड़े स्वैक में आते हैं, बड़े जलवे रहते हैं, वो सब हवा हो गया, वो सब के सब पूरा बदल के रग दिया, और इसको आज भी दोस्तों, biggest upsets in modern sports history बोला जाता है, माइक टैसन हार नहीं नहीं, इनकी तयारी बहुत बढ़िया, एकदम proper shape में, लेकिर उसके बावजूद हार गए, तो 1990 में यह हुआ और उसके बाद दोस्तों, बहुत जादा problem शुरू हो गई माइक टैसन की life में, अगले 5-6 साल माइक टैसन के लिए ब अरेस्ट कर लिया जाता था, अब यह दुबारा सिलसला शुरू हुआ, माइक टैसन को कई बार गिरफतार किया गया है, कभी ड्रक्स के लजाम में, कभी लडाई के लजाम में, मैंने बताया ना माइक टैसन पब्लिकली किसा बिएव करते हैं, वो अभी तक नहीं है उनको, ठीक है, कई बार गिरफतार किया गया माइक टैसन को, जुलाई 1991 में एक बहुत बड़ी घटना होती है, माइक टैसन के उपर आरोप लगा कि इन्हों ने एक 18 वर्ष की लड़की का बलातकार किया, और माइक टैसन को अरेस्ट कर लिया, ठीक है, अब माइक टैसन को जब अर माइक टैसन सच में सच बोल रहे थे, वो भी राजी थी, मैं भी राजी था, मैंने कोई बलातकार नहीं किया, मैंने कभी जबर्दस्ती नहीं की, लेकिन ये कोट में माइक टैसन साबित नहीं कर पाए, और इनको हो गई 6 साल की सजा, जी हा, माइक टैसन को 1992 में जेल जाना पड़ा 6 साल की सजा होगी माइक टैसन को लेकिन माइक टैसन का व्यवहार इतना अच्छा था जेल में कि इनको वो 6 साल की सजा को 3 साल की सजा कर दिया गया और जेल में ही दोस्तों यह इसलाम में कनवर्ट हो गए मलिक अब्दुल अजीज ये इन्होंने नाम लिया था ये शायद बहुत लोगों को मालूम नहीं है 1995 में माइक टैसन अपनी 6 साल की सदा 3 साल की हो गई और 1995 में 3 साल के बाद माइक टैसन वापस आए और जब वापस आए तो भाया शेर अगर थोड़ा बहुत खायल भी हो जाय जायना रहेता वो शेयरी है दोबार वो रिंग में उत्रे और जब दुबार रिंग में उत्रे तो फिर से इन्होंने नौक आउट ना शरू करना शुरू कर दिया फिर से लोगों को मारना शुरू क पे और अब माईक टैसन के पास पैसा भी बहुत जादा आना शुरू हुआ पहले से जादा पैसा आना चुरू हुआ क्यों देखिए जब एक स्टार के साथ इतनी बड़ी कॉंट्रोवर्सी जुड़ जाए और जब वो कमबैक करे तो लोगों की सिंपेथी उसकी तरफ चली जाती है तो लोग माईक टैसन को बहुत पसंद करने लेगा और वहां पे अमेरिका में पेपर व्यू होता है ठीक है ना कोई अगर स्पोर्टिंग इवेंट है तो उसके पैसे दिये जाते हैं अमेरिकान ऐसे टेलिविज दॉलर्स कमाए और टीवी पे मीडिया में चाग है माईक टैसन यह सब कुछ हुआ 1995 में 1996 में और इनकी जो सबसे फेमस फाइट माईक टैसन वर्सेस होली फील्ड के साथ जो उन्होंने फाइट की दोस्तों यह बहुत फेमस फाइट थी होली फील्ड पे पहले बहुत सारी टिपणिया करते रहे थे माईक टैसन की इनको यह कर देंगे इनको वह कर देंगे ठीक है और तब माईक टैसन के बास डबलू बीए चैंपेंशिप भी आ गई थी ठीक है तो होली फील्ड ने चैलेंज किया और यह फाइट होती है दोस्तों 28 जू 1997 में इसमां माईक टैसन क माईक टैसन को लेकिन यहां पर माईक टैसन को लगा कि मैं होली फील्ड को हरा नहीं पाऊंगा फ्रस्ट्रेट होगे तीसरे राउंड में माईक टैसन ने होली फील्ड का कान काट लिया था चबा गए थे उनका कान और जब यह रेफ्रीज ने देखा तो उन्होंने तुरंद फाइट रोके माईक टैसन को दिस्क्वालिफाई कर दिया और दोस्तों इतना जादा इसमें बॉक्सिंग में गु लेकिन अब दोस्तों माईक टैसन भात नहीं रह गई थी पहले ती पहले हुआ करती थी तो फिर मामिक टैसन ने कुछ लड़ाई लड़ी कुछ जीती कुछ में कौंट्रोवर्सी जादा क्रियेट हुई ठीक है ये कई बार हुआ है Mike Tyson, कभी ये audience से बढ़ जाएंगे, कभी public से बढ़ जाएंगे, कभी media से बढ़ जाएंगे, कभी press conference हो रही है, press conference होती है, हमेशा वहाँ पे brawl करेंगे ये, लडाई करेंगे वहाँ पे जो दूसरा है, जो opponent इनका बैठा रहता है, मतलब fight से पहले हमेशा press conference होती है, जैसे दो लोग fight कर रहे हैं, तो उन दोनों को बिठा के press conference की जाती है, दोनों से सवाल पूछे जाती है, तो यह चीज थी है, ऐसा ही event हुआ था दोस्तों, Lewis के साथ, Mike Tyson को एक और opportunity मिली 2002 में championship, World Heavyweight championship के लिए, ठीक है, और यहाँ पे यह event हुआ बकायदा, बहुत इसको हम देखते हैं कि dramatize किया गया, और Mike Tyson को, मतलब यह बोला गया था कि हो सकता है, यह जीत जाए, लेकिन ऐसा क्योंकि जो Lewis थे, वो बड़े लंबे चोड़े और ताकतवर थे, तो Mike Tyson को लगा कि शायद वो यह World Heavyweight championship जीत जाएगे, लेकिन जीते नहीं, Lewis ने 8th round में Mike Tyson को हरा दिया, अगर आपको यह जानना है कि बॉक्सिंग कैसे लडी जाती है, तो मेरा विजंदर सिंग का lecture देख लि को फाइल किया, ठीक है, पूरी तरीके से सारा पैसा बरबाद कर दिया था, 300 million dollar उड़ा दिये थे, इतना पैसा आया, बताई इतना जादा पैसा, अर्बो रुपए को इनसान कैसे उड़ा सकते, लेकिन Mike Tyson है, उन्होंने उड़ा दिये, ठीक है, बहुत खर्चा करते थे, आ Mike Tyson ने कुछ movies करने शुरू की, कुछ shows में जाने शुरू किये, ताकि करजा उतारा जा सके, ठीक है, और ultimately 2005 आते आते दोस्तो, Mike Tyson ने retirement ले लिया, ठीक है, तो ये चीज है, उसके बाद दोस्तो, Mike Tyson ने tour किये, exhibition tours किये, ठीक है, friendly match होते थे वहां उतर जाते थे, और movies भी बहुत of mind मिला, Mike Tyson ने 2012 में Tyson Cares Foundation भी शुरू की, ठीक है, ये उन बच्चों को लड़ने का मौका देती है, boxing सिखाती है, और बहुत सारे innovative centers भी है, इनके पास पैसा नहीं होता, तो अच्छा काम भी किया, 3 share थे इनके पास, 3 share पाले थे Mike Tyson ने, और बाद में इनको बेच दिया था, क् क्योंकि जब पैसा नहीं था तो फिर कहां से, इस share पे ही खर्चा 70 million dollar का होता था, 70,000 dollar का होता था, 70,000 dollar का share था, लब 70-80,000 dollar, तो इतना जादा क्योंकि उनकी diet अलग होती है, share पाल रहा है, पता है, ये एक इसल share पाल रहा है, कामाल की बात है, है ना, तो 2017 में Mike Tyson ने अपना advisor चुना था, Donald Trump जो थे, वो Mike Tyson के advisor थे, क्या आप विश्वास करेंगे, और बहुत सारी photos है, Mike Tyson और Donald Trump की, और Donald Trump को काफी support भी किया था, Mike Tyson ने, जब ये president के लिए चुनाओं के लिए गए थे, फिक है, तो अभी at present की बात करें, तो Mike Tyson का YouTube channel है, interviews देते है, शो में जाते है, और अगर movie मिलते है, तो movie भी करते है, तो ये कहानी थी Mike Tyson के, 58 लडाई या लड़ी, 52 जीती, 6 हरी, I hope आपको पसंद आई होगी, खुश रहेए प्रते ने, इदेसे से दाम तक नहीं होता ही, सायने,